Hello friends, so welcome to my YouTube channel Rajasthan exam classes. So ये राजस्थान computer teacher के लिए MCQ का सेट यहाँ पे हम लेके आए और जो database management system है उसका ये Set-01 होगा। यहाँ पे database management system सब्जेक्ट है, उसके MCQ हम डिस्कस करेंगे जो कि 25 क्वेश्चंस का सेट होगा। इससे पहले भी हम MCQ क्वेश्चंस लेके लेते आए हुए हैं। हम हर सैटरडे को यहाँ पे MCQ डिस्कस करते हैं। इससे पहले हम Operating System है या C++ है उनके MCQs की वीडियोज़ भी मैं यहाँ पे लेके आया हुआ हूँ। तो ये database management system है, इसका Set-01 है, मतलब कि DBMS के सब्जेक्ट के पहला MCQ सेट है। तो पहला MCQ सेट है तो इसका लेवल यहाँ पे इजी होने वाला है क्योंकि पहला सेट है MCQ का जिसमें 25 क्वेश्चंस रहेंगे। तो इसमें क्या करना है, आपको आंसर नहीं दिखाई देगा यहाँ पे, आपको करेक्ट आंसर करना है हर क्वेश्चन का, और फिर मैं उसी क्वेश्चन का आंसर यहाँ पे आपको साथ में बताते हुए चलूँगा। ऑलराइट, सो आपको जेन्युइनली आंसर करना है। सॉरी फॉर दिस, मैं कि इसको लाइव नहीं कर पाया, वीडियो आपको मिल जाएगी उसी टाइम पे 9 बजे जैसे हम लाइव करते हैं उसी टाइम पे, बट ये लाइव नहीं है, ये मैंने पहले रिकॉर्ड की है और अब आपको यहाँ पे 9 बजे ये दिखाई जा रही है क्योंकि मैं थोड़ा घर से बाहर आया हुआ हूँ तो मैं लैपटॉप वगैरह साथ में कैरी करता हूँ, तो वहाँ से वीडियो आपको बना के मैं प्रोवाइड कर दूँगा, बट मैं लाइव नहीं कर पाऊँगा क्योंकि लाइव करने के लिए आपको एक अच्छा इंटरनेट कनेक्टिविटी होना चाहिए जो कि रूम में ही अवेलेबल है, मैंने वहाँ पे लगवा रखा है। सो कोई प्रॉब्लम नहीं है, लाइव नहीं है, बट यहाँ पे आपको MCQ का सेट यहाँ पे मिला है, आपको इसको इसमें करेक्ट आंसर करना है हर क्वेश्चन का। और जब वीडियो एंड होगी तो 25 क्वेश्चंस में क्या आपका स्कोर कितना है वो आपको मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना है। जैसे लेट से आपके 20 क्वेश्चन सही है आउट ऑफ 25, तो आपका स्कोर आप बता सकते हो 22, ठीक है। तो स्कोर ज़रूर बताएं क्योंकि अब यहाँ पे आपको पता है राजस्थान computer teacher के लिए वैकेंसीज बहुत जल्दी आने वाली हैं, तो मैं मान के चल रहा हूँ कि आप सभी जो भी वीडियोस देख रहे हैं वो थोड़ा सीरियस हो गए होंगे इसके लिए, राजस्थान computer teacher के लिए। और ये MCQs हैं जो IA की एग्ज़ाम के लिए भी यहाँ पे यूज़फुल रहेंगे क्योंकि सिलेबस इनका ऑलमोस्ट सेम रहने वाला है, सो IA के लिए भी यहाँ पे यूज़फुल रहेंगे। सो चलिए स्टार्ट करते हैं यहाँ पे ये वीडियो। सबसे पहला क्वेश्चन है, आपको हर क्वेश्चन का आंसर भी यहाँ पे देते हुए चलना है या फिर आप अपने पेपर पे नोट करते जाइए कि कौन सा क्वेश्चन आपका सही है, कौन सा क्वेश्चन आपका गलत है, और फिर आपको उसका स्कोर भी आपको यहाँ पे कमेंट करना है और अपने आप आंसर भी यहाँ पे आप कमेंट कर सकते हैं। जैसे पहला क्वेश्चन है तो इसका आंसर आपको कमेंट करना है अभी। लेट से पहले का आंसर ए है तो आप वन ए या वन ए इस तरीके से लिख सकते हैं ताकि मुझे पता चल जाए कि कौन से क्वेश्चन का क्या आंसर आपने किया है। ऑलराइट, सो पहला क्वेश्चन है, which of the following is not the advantage of the database approach. जो DBMS है, जो डेटाबेस अप्रोच है, उसमें से कौन सा है जो डेटाबेस का एक एडवांटेज नहीं है वो आपको बताना है, क्योंकि यहाँ पे बोल रहा है कि which is not the advantage, कौन सा इसका एडवांटेज नहीं है, वो करेक्ट आंसर होगा आपका।
सो, आपको इसका करेक्ट आंसर करना है। मैं हर क्वेश्चन के बाद पाँच सेकंड का वेट करूंगा और आपको उसका करेक्ट आंसर करना है कमेंट बॉक्स में, और आपको नोट डाउन भी करते हुए जाना है कि कितने क्वेश्चंस आपके सही हैं, कितने क्वेश्चंस आपके रॉन्ग हैं, ताकि आप मुझे लास्ट में वीडियो के एंड में स्कोर अपना कमेंट करके बता सकें। सो, इसका आंसर आपने कर दिया होगा I hope. सो इसके ऑप्शंस हैं, इसमें बताना है अभी कौन सा जो डेटाबेस है उसका एडवांटेज नहीं है। Increase security, elimination of data redundancy, ability to associate related data. So देखिए इंक्रीज सिक्योरिटी डेटाबेस है जो सिक्योरिटी यहाँ पे प्रोवाइड करता है, तो ये क्वेश्चन यहाँ पे सही होगा, ये ऑप्शन सही है, ठीक है। ये बोल रहा है कौन सा एडवांटेज नहीं है, तो ये तो एडवांटेज है इसका क्योंकि डेटाबेस से सिक्योरिटी प्रोवाइड करता है। एलिमिनेशन ऑफ डेटा रिडंडेंसी, तो ये भी इसका करेक्ट आंसर होगा, सॉरी ये भी इसका ऑप्शन सही है क्योंकि डेटाबेस है जो इसका एडवांटेज है, क्योंकि जो रिडंडेंसी है उनको ये एलिमिनेट करता है। ओके, एलिमिनेट रिडंडेंसी का मतलब ये समझ लीजिए कि आप जो आपका डेटा स्टोर कर रहे हैं उसको आप कितना रिड्यूस कर सकते हैं एक तरीके से, उसको बिल्कुल रिड्यूस, उसको एक अच्छे फॉर्म में कह सकते हैं कि हम अरेंज कर सकते हैं, तो उसको बोलते हैं रिडंडेंसी। तो डेटाबेस ये करता है, तो ये ऑप्शन भी इसका करेक्ट है, इसका एडवांटेज है। Ability to associate related data, तो ये ऑप्शन भी इसका एडवांटेज है क्योंकि जो डेटाबेस है उसमें जो रिलेटेड डेटा होता है उनको एक दूसरे से रिलेट करता है, एसोसिएट करता है, तो ये ऑप्शन भी इसका सही है। तो ये तीनों हैं जो इसके यहाँ पे एडवांटेज हैं हमारे DBMS के। तो ये बोल रहा है कि इसमें से कौन सा इसका एडवांटेज नहीं है, यहाँ पे तीनों इसके एडवांटेज हैं, तो इसका आंसर हो जाएगा नन ऑफ द अबव. तो पहले का करेक्ट आंसर होगा यहाँ पे डी, क्योंकि आपको वो ऑप्शन बताना है जो इसका डेटाबेस का एडवांटेज नहीं है, बट यहाँ पे जो ए बी सी तीनों ऑप्शन हैं वो ही डेटाबेस के एडवांटेज हैं। ओके, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा none of the above. Alright, second question है यहाँ पे, row rows of a relation are called. तो ये मैंने जो पढ़ा है ना मैक्सिमम क्वेश्चन वो वही है जो मैं डेटाबेस पढ़ा चुका हूँ, उसी में से मैक्सिमम क्वेश्चन है। ये लेवल इजी वाला लेवल है, तो इसमें आई थिंक आपको अच्छा स्कोर करना होगा। इजी क्वेश्चंस रखे हैं इसमें मैंने अभी। So rows of a relation are called, मैंने अच्छे से बताया। ये बोल रहा है कि एक रिलेशन, रिलेशन का मतलब क्या होता है ये भी मैंने बताया। रिलेशन का मतलब होता है टेबल, डेटाबेस में रिलेशन को बोलते हैं टेबल। सो जो टेबल है उनकी रोज हैं उनको डेटाबेस में क्या बोलते हैं, या कह सकते हैं कि रिलेशन है उसमें रोज को क्या बोलते हैं। इसका करेक्ट आंसर आपको करना है रिलेशन। अब रिलेशन को रिलेशन तो बोलेंगे ही नहीं, रिलेशन में रोज को रिलेशन तो टेबल को बोलते हैं। टपल्स, डेटा स्ट्रक्चर और एन एंटिटी, तो इनमें से कौन सा करेक्ट आंसर है? Rows of a relation are called, एक टेबल एक रिलेशन की रोज को क्या बोलते हैं डेटाबेस में। सो, मैं आशा करता हूँ कि इसका ऑप्शन आपने करेक्ट ऑप्शन करेक्ट आंसर है जो कमेंट बॉक्स में बता दिया होगा। तो इसका करेक्ट आंसर होगा यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी, क्योंकि एक टेबल है, हम मैंने आपको बताया था कि एक टेबल में रोज़ को बोलते हैं यहाँ पे टपल, जो रोज़ हैं उनको आप यहाँ पे टपल बोलते हैं और कॉलम्स हैं उनको आप एट्रीब्यूट बोलते हैं। मैंने आपको बताया था कॉलम्स को एट्रीब्यूट्स यहाँ पे बोलते हैं। और एक चीज़ और यहाँ पे है, जो रोज हैं, नंबर ऑफ रोज टेबल में, वो यहाँ पे टेबल की कार्ड रिलेशन की कार्डिनलिटी को बताता है, और जो कॉलम्स हैं, नंबर ऑफ कॉलम्स हैं, वो टेबल की डिग्री को बताता है। ये मैंने आपको बताया था, ठीक है। यहाँ से भी क्वेश्चंस बन सकते हैं। जो रोज हैं, नंबर ऑफ रोज हैं, वो टेबल की कार्डिनलिटी को बताते हैं, और नंबर ऑफ कॉलम्स हैं वो टेबल की डिग्री को बताते हैं यहाँ पे। सो अभी ये पूछा गया था कि जो रोज हैं एक रिलेशन में उनको क्या बोलते हैं, उनको टपल्स बोलते हैं यहाँ पे। All right, question number third है, आपको हर क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में करते हुए चलना है। ये लाइव नहीं है तो मैं देख नहीं पाऊँगा, बट मैं बाद में सारे कमेंट हैं आपके देखूँगा। तो जो भी सीरियस यहाँ पे प्रिपरेशन कर रहा है, आईए की हो या फिर राजस्थान computer teacher की हो, वो करेक्ट जेन्युइनली ईमानदारी से सारे क्वेश्चंस का आंसर यहाँ पे कमेंट करके बताएगा, लास्ट में अपना स्कोर भी बताएगा, जिससे मुझे पता चलेगा कि कौन-कौन है वो यहाँ पे सीरियस है और डेली में वीडियोज़ को देखता है, ठीक है। In a relation, question number third है, in a relation, sorry, in a relational database, relational database को आर DBMS भी बोलते हैं, मैंने आपको बताया था। आर DBMS मतलब कि relational database management system. So in a relational database it is, मतलब this is a structure, data structure that organize the information about a single topic into rows and column. So ये बोल रहा है कि एक रिलेशनल डेटाबेस में कि this is मतलब कि वो क्या है, ऑप्शन में कि बताना है, जो एक डेटा स्ट्रक्चर है और इंफॉर्मेशन को, एक टॉपिक की रिलेटेड इंफॉर्मेशन को स्टोर करता है रोज और कॉलम की फॉर्म में। तो वो क्या डेटा स्ट्रक्चर है, कौन सा है, वो आपको करेक्ट आंसर बताना है। वो ब्लॉक्स है, वो रिकॉर्ड्स है, वो टपल्स है, वो टेबल है, तो इसका करेक्ट आंसर बताना है यहाँ पे। सो मैं मानता हूँ कि इसका आपने, मुझे बार-बार बोलने की ज़रूरत नहीं है। मैं यहाँ पे एक क्वेश्चन को पाँच से दस सेकंड का टाइम दूंगा, ठीक है, या दस से पंद्रह सेकंड का टाइम आपको मिलेगा, उसी बीच आपको कमेंट करके बता देना है। तो मैं मानता हूँ कि आपने इसका कमेंट करके करेक्ट आंसर यहाँ पे बता दिया होगा। सो इसका करेक्ट आंसर होगा यहाँ पे टेबल, क्योंकि आर DBMS में रिलेशनल database management system की यही खासियत है कि इसमें जो टेबल्स की फॉर्म में डेटा को हम यहाँ पे स्टोर करते हैं, टेबल्स की फॉर्म में डेटा को स्टोर करते हैं। और ये यही पूछ रहा है कि रिलेशनल डेटाबेस में आपको कौन सा स्ट्रक्चर है जो डेटा को, इंफॉर्मेशन को, ए, रोज और कॉलम की फॉर्म में ऑर्गेनाइज करता है, तो वो यहाँ पे टेबल हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे, ए database management system. अब ये बोल रहा है कि database management system है उसके रेस्पेक्ट में कौन से ऑप्शन है यहाँ पे वो करेक्ट है, वो आपको बताना है कौन सा ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर होगा। In a database management system Allow simultaneous access to multiple files, कि एक मल्टीपल फाइल्स को साइमल्टेनियस एक साथ एक्सेस कर सकते हैं, ये डेटाबेस अलाउ करता है, हाँ करता है। और it can do more than a record management system, can do more than a record management system मतलब कि एक से ज़्यादा रिकॉर्ड को मैनेज कर सकता है, यस वो कर सकता है, ठीक है। और is a collection of program for managing data in a single file, ये बोल रहा है कि क्या database management system एक प्रोग्राम है जो मैनेज करता है डेटा को एक सिंगल फाइल में। ऐसा नहीं है, एक सिंगल फाइल में मैनेज नहीं करता है, मल्टीपल फाइल्स बनती हैं यहाँ पे, तो ये इसका करेक्ट आंसर नहीं होगा। और बोथ ए एंड बी, तो ए और बी यहाँ पे करेक्ट आंसर है, तो इसका आंसर हो जाएगा डी, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, क्योंकि database management system के रेस्पेक्ट में यहाँ पे ऑप्शन ए और ऑप्शन बी है जो करेक्ट है, वो दोनों सही आंसर हैं। तो सी आंसर इसका होगा नहीं क्योंकि ये गलत है database management system के रेस्पेक्ट में, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पे डी। क्वेश्चन नंबर फाइव है, the properties of a database are, ये बोल रहा है कि डेटाबेस की प्रॉपर्टीज़ क्या-क्या हैं, कौन से इसके ऑप्शंस करेक्ट हैं डेटाबेस की प्रॉपर्टीज़ के रेस्पेक्ट में, वो करेक्ट आंसर आपको यहाँ पे कमेंट करके बताना है। So the properties of a database are, option A है an integrated collection of logical related records, ठीक है, एक इंटीग्रेटेड, और ये ठीक है मेरे हिसाब से, an integrated collection of logical related, जो डेटाबेस में क्या होता है लॉजिकली जो रिलेटेड डेटा होता है उन्हीं को, इन रिकॉर्ड्स को उन्हीं को स्टोर करता है, तो ये ऑप्शन ठीक है। Consolidate separate files into a common pool of data, consolidate separate files into a common pool of data record, ठीक है, सेपरेट फाइल्स हो सकती हैं, उनको एक साथ वो स्टोर करता है। और data stored in a database is independent of the application program using it, so ये भी करेक्ट आंसर है, क्योंकि जो डेटाबेस में यहाँ पे हम डेटा को स्टोर करते हैं, ये हमारा लेट से डेटाबेस है, तो डेटाबेस में हमने यहाँ पे डेटा स्टोर किया हुआ है, तो इसको कोई भी प्रोग्राम है इसको एक्सेस कर सकता है, उससे मतलब नहीं है कि इसको कौन सा, ये लेट से प्रोग्राम वन है, ये प्रोग्राम टू है, सॉरी एप्लीकेशन वन है और ये एप्लीकेशन टू है, तो कोई भी एप्लीकेशन इस प्रोग्राम को एक्सेस कर सकता है, इस डेटा को एक्सेस कर सकता है। तो वो प्रोग्राम जो एप्लीकेशन है जो इसको यूज़ कर रहा है उससे इंडिपेंडेंट होता है, उससे मतलब नहीं होता है इसको, कोई भी इसको एक्सेस कर सकता है डेटा को, जिसको परमिशन होगी ऑफकोर्स। तो ये भी इसका करेक्ट आंसर होगा। तो ये चारों ऑप्शन हैं, तीनों ऑप्शन हैं इसके सही हैं, तो इसका आंसर होगा यहाँ पे ऑल ऑफ द अबोव। जो properties of a database are, सारी इसकी प्रॉपर्टीज़ हैं, integrated collection of related records है, कंसोलिडेट सेपरेट फाइल्स का एक रिकॉर्ड है, और डेटा को डेटाबेस में जो डेटा स्टोर है उसको कोई भी एप्लीकेशन इसको यूज कर सकता है, वो इंडिपेंडेंट होता है एप्लीकेशन से। तो इसके तीनों ऑप्शन करेक्ट है, तो इसका आंसर हो जाएगा all of the above.
क्वेश्चन नंबर सिक्स है यहाँ पे, वीडियो थोड़ी लेंदी हो सकती है, आपको बने रहना है, वीडियो को एंड तक देखना है और सारे क्वेश्चंस का आंसर करना है और अपना जो स्कोर है वो भी कमेंट करना है। तो यहाँ पे ट्वेंटी फाइव क्वेश्चंस का सेट है, मैं आपको आराम से अच्छे से समझाते हुए चल रहा हूँ, इसलिए थोड़ा टाइम यहाँ पे लग सकता है, आपको पूरी वीडियो देखनी है। ओके, द प्राइमरी इसकी जो पीडीएफ है इस क्वेश्चंस की वो भी मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगा अपने Telegram channel पे। Telegram channel की लिंक है जो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, वहां जाके Telegram channel को ज्वाइन कर लीजिए, ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिए। कोई भी क्वेश्चंस में कोई भी प्रॉब्लम है, कोई एरर है, मेरे से कुछ गलत बता दिया गया है, गलत टाइप हुआ है, तो वो मुझे सारी आपकी क्वेरीज वहाँ पर आप मुझे Telegram channel पर बता सकते हैं। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स है, the primary goals of a database management system are, जो database management system है DBMS है, उसका प्राइमरी गोल क्या है? To provide an environment that is congenial to user, ये ठीक है, यूजर के लिए एक अच्छा एनवायरनमेंट है वो प्रोवाइड करता है। स्टोर द इंफॉर्मेशन, इंफॉर्मेशन को स्टोर करता है डेटाबेस, ये भी ठीक है। रिट्रीव इंफॉर्मेशन, जो डेटाबेस में इंफॉर्मेशन हमने स्टोर किया उनको वो फैच कर सकते हैं, हम उनको प्राप्त कर सकते हैं, रिट्रीव कर सकते हैं, तो ये भी इसका आंसर करेक्ट है, ऑप्शन करेक्ट है, तो इसका आंसर हो जाएगा यहाँ पे all of the above. The database management system का प्राइमरी गोल क्या है? ए बी सी तीनों ही इसके प्राइमरी गोल हैं। ये एक एनवायरनमेंट प्रोवाइड करता है यूजर के लिए, डेटा को स्टोर करता है, इंफॉर्मेशन को वहाँ से हम फैच कर सकते हैं, रिट्रीव कर सकते हैं डेटाबेस से। तो तीन ऑप्शंस करेक्ट है, तो इसका आंसर हो जाएगा all of the above. Okay, so question number seven है यहाँ पे, a good candidate for a good candidate for a primary key in a database would be. ये बोल रहा है कि नीचे आपको ऑप्शंस दिए हैं, कुछ एग्जांपल दिए हुए हैं, तो इनमें से कौन सा एक है जो यहाँ पे प्राइमरी की बनाया जा सकता है। ठीक है, तो लेट से यहाँ पे कोई एम्प्लॉय है, उसकी यहाँ पे इंफॉर्मेशन हमें स्टोर करनी है जो आपको ऑप्शन में दी हुई है। जैसे एम्प्लॉय का लास्ट नेम हो जाएगा, एम्प्लॉय की बर्थ डेट हो जाएगी, एम्प्लॉय की पोजीशन हो जाएगी कि उसकी पोस्ट क्या है, और स्टूडेंट का यहाँ पे आईडी नंबर हो जाएगा। तो ये कुछ ऑप्शंस दिए हैं, तो आपको इसमें से सोच के बताना है कि कौन सा इनमें एक प्राइमरी की बनाया जा सकता है। ओके, सो ये आपका करेक्ट आंसर देना है। तो इसका करेक्ट आंसर होगा यहाँ पे स्टूडेंट आईडी नंबर। ये एक प्राइमरी की बनाया जा सकता है, क्योंकि मैंने आपको बताया था प्राइमरी की की खासियत क्या होगी। प्राइमरी की है जो एक तो यूनिक होनी चाहिए, वो नल नहीं हो सकती, नॉट नल मतलब यूनिक होनी चाहिए, मतलब कि वो डुप्लीकेट नहीं हो सकती, वो वापस से रिपीट नहीं हो सकती, वो डुप्लीकेट नहीं हो सकती है और वो नल नहीं हो सकती है। ये यहाँ पे प्राइमरी की की खासियत होती है। तो देखो लास्ट नेम है वो प्राइमरी की नहीं बनाया जा सकता है, क्योंकि लास्ट नेम तो यूनिक नहीं होगा, वो तो एम्प्लॉय का सेम हो सकता है, मोर देन वन एम्प्लॉय का। जैसे लेट से शर्मा लास्ट नेम है तो ये ज़रूरी थोड़ा ना है कि शर्मा नाम का एक ही एम्प्लॉय है, और भी हो सकते हैं, तो ये यूनिक नहीं हो सकती, इसलिए इसको प्राइमरी की नहीं बनाया जा सकता। और बर्थ डेट है, डेट ऑफ बर्थ भी सेम हो सकती है, तो ये भी इसको प्राइमरी की नहीं बनाया जा सकता। पोजीशन है, जो उसकी पोस्ट है वो भी प्राइमरी की नहीं बनाया जा सकता, वो भी सेम हो सकती है कि एक पोस्ट पे एक से ज़्यादा एम्प्लॉय हो सकते हैं। तो स्टूडेंट आईडी नंबर है उसको बना सकते हैं, क्योंकि जो आईडी नंबर होता है वो एक यूनिक हो सकता है, तो इसको यहाँ पे हम प्राइमरी की बना सकते हैं। तो ये इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सेवन का डी आंसर यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। सो वीडियो आपको अच्छी लगती है तो वीडियो को आप लाइक करते चलिए, क्योंकि मैं आपके लिए इतनी मेहनत कर रहा हूँ। मैं देखिए पहले क्वेश्चन सेलेक्ट करता हूँ, फिर क्वेश्चंस को मैं टाइप करता हूँ, खुद से सारा काम कर रहा हूँ। ये सारे क्वेश्चंस मैं टाइप करता हूँ यहाँ पे, फिर टाइप करने के बाद इनको वापस से रीचेक करता हूँ, फिर मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ, फिर वीडियो को एडिट करूँगा, फिर वीडियो को मैं अपलोड करूँगा और फिर जाके आपको ये दिखाई दे रही है। तो इसके पीछे बैकग्राउंड में काफ़ी मेहनत होती है। आप ये ना सोचें कि आज आसानी से आपको बस बना दे रहे हैं, और मैं ये सारा फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कर रहा हूँ। तो आपका हक बनता है कि इसको आप पूरी देखें, वीडियो को लाइक करें, वीडियो को कमेंट करके बताएँ वीडियो कैसी लगी। ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करें और अपने दोस्तों को, अपने जो भाई हैं, कोई भी जो आपके फ्रेंड्स हैं, उनको इसको शेयर कीजिए कि ऐसा भी एक चैनल है जो फ्री ऑफ कॉस्ट सब कुछ यहाँ पे पढ़ाने की कोशिश कर रहा है, आपको नोट्स बना रहा है, हैंड रिटन नोट्स में बना बना के दे रहा हूँ, ठीक है। तो सपोर्ट कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा, मुझे आपकी सपोर्ट की ज़रूरत है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर एट है, ये चीज़ें मैं बार बार बोलता नहीं और बोलने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि ये अंडरस्टूड है, आप खुद समझदार हैं कि आपको शेयर करना है, लाइक करना है, कमेंट करके बताना है आपको कैसी लगी वीडियो। क्वेश्चन नंबर एट है यहाँ पे, the dash database is the most widely use database structure. So database है उसकी भी यहाँ पे कई टाइप होती हैं, डेटाबेस कई टाइप का होता है, ठीक है। तो उसमें से कौन सी टाइप है जो सबसे ज़्यादा यूज की जाती है, वाइडली यूज्ड डेटा स्ट्रक्चर है, डेटाबेस स्ट्रक्चर है, हायरार्किकल डेटाबेस होता है, जर्नल डेटाबेस, स्टैंडर्ड डेटाबेस और रिलेशनल डेटाबेस। सो इनमें से कौन सा वाइडली यूज सबसे ज़्यादा यूज किया जाता है वो हो जाएगा यहाँ पे रिलेशनल डेटाबेस है जो सबसे ज़्यादा यहाँ पे डिस्कस किया जाता है, जिसको हम यहाँ पे आर DBMS भी बोलते हैं और इसी को हमने डिस्कस किया था आर DBMS, जिसका मतलब होता है यहाँ पे relational database, relational database management system. ये भी आपको याद रखना है, क्वेश्चन आ सकता है आर DBMS की फुल फॉर्म क्या होती है, ये आपको पता होना चाहिए। database management system तो सबको पता है, बट ये रिलेशनल होता है, ये आपको ध्यान रखना है, ये आपको कंफ्यूज कर सकता है। रिलेशनल database management system, तो जो रिलेशनल डेटाबेस है जो सबसे ज़्यादा यूज होने वाला डेटाबेस है, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन, कोर्स। तो ये समझ लीजिए कोर्स यहाँ पे क्या है, एक टेबल है और ये कोर्स आईडी है, इस सेमे ये आई थिंक ये क्या है मुझे S C S C C I D और ये सेमेस्टर हो जाएगा। तो यहाँ पे कोर्स है, इसके कुछ यहाँ पे एट्रीब्यूट्स आपको दी हुई हैं, ठीक है, और यहाँ पे सेमेस्टर है, कुछ एट्रीब्यूट्स आपको गिवन है, तीन एट्रीब्यूट्स गिवन है। तो इनमें से आपको बताना है कि यहाँ पे हेयर द कोर्स आईडी और सेमेस्टर हैं, ये जो एट्रीब्यूट्स हैं तीनों ये क्या हैं, सॉरी मैंने बता ही दिया, ये तीनों क्या हैं और जो कोर्स है वो यहाँ पे क्या है। तो आपको एक लाइन गिवन है ये, ठीक है, जैसे कोर्स, फिर उसके कुछ एट्रीब्यूट्स हैं, कोर्स आईडी, सेमेस्टर, तो इनमें से कोर्स क्या है और ये क्या है आपको बताने हैं अलग-अलग। तो मैंने इसका आंसर बता ही दिया। बेसिकली ये क्या है, ये एट्रीब्यूट्स बोलते हैं इनको। तो जैसे, और ये कोर्स क्या होगी यहाँ पे, कोर्स यहाँ पे एक टेबल होगी, टेबल को हमको क्या बोलते हैं, रिलेशन बोलते हैं। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, course ID, S C C I D, semester, ये क्या है, ये तो एट्रीब्यूट्स हो जाएंगे, और एक कोर्स क्या है, ये रिलेशन है, तो ये रिलेशन हो जाएगा। तो इसका करेक्ट आंसर यहाँ पे बी हो जाएगा। तो ये क्वेश्चन क्या था कि यहाँ पे कोर्स, सपोज एक टेबल है यहाँ पे, ठीक है, एक टेबल है यहाँ पे, और ये एक टेबल हो जाएगी कोर्स नाम की, ठीक है, और यहाँ पे ये क्या हो जाएगा, इसके कुछ एट्रीब्यूट्स हो जाएंगे, लेट्स से कोर्स आईडी हो जाएगा, एस सी सी आईडी हो जाएगा, और यहाँ पे सेमेस्टर हो जाएगा। तो ये इसके एट्रीब्यूट्स हो जाएंगे और ये एक टेबल का नाम हो जाएगा जिसको रिलेशन भी बोलते हैं टेबल को। तो ये यही पूछ रहा है कि इसमें ये एट्रीब्यूट्स हैं, इनको, इनको क्या बोलेंगे, इनको एट्रीब्यूट्स बोलेंगे, और कोर्स को क्या बोलेंगे, कोर्स को यहाँ पे रिलेशन बोलेंगे, टेबल बोलेंगे, रिलेशन बोलेंगे। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पे बी। ऐसे ही क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं, ठीक है। तो ये आपको अच्छे क्वेश्चन हैं, सही क्वेश्चन हैं, ज़्यादा टफ भी नहीं है, ज़्यादा इजी भी नहीं है, ऐसे ही थ्योरेटिकल क्वेश्चन ही आते हैं यहाँ पे। सो क्वेश्चन नंबर नाइन हमने डिस्कस कर लिया है, इसका आंसर होगा यहाँ पे बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number ten, in a relational database model after conceptually designing your database the information contain in a single class would be stored in. तो ये बोल रहा है यहाँ पे कि एक रिलेशनल डेटाबेस में जब हम डेटाबेस को डिज़ाइन करते हैं तो जो इन्फॉर्मेशन है वो किस में स्टोर की जाएगी, जो एक सिंगल क्लास की इन्फॉर्मेशन है वो किस में स्टोर की जाएगी, वो यहाँ पे टेबल्स में ही स्टोर की जाएगी। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पे table. Alright, so next question हो जाएगा यहाँ पे first N F was defined to disallow. ये है नॉर्मलाइजेशन का फॉर्म है, सॉरी नॉर्मलाइजेशन की फॉर्म है फर्स्ट एन एफ, मतलब कि फर्स्ट नॉर्मल फॉर्म। तो मैंने आपको बताया था नॉर्मलाइजेशन में हमने फर्स्ट एन एफ पढ़ा था, सेकंड एन एफ पढ़ा था और थर्ड एन एफ पढ़ा था और बी सी एन एफ भी यहाँ पे हमने देखा था। ये नॉर्मलाइजेशन के टाइप होते हैं।
तो ये बोल रहा है, मैंने आपको बताया था कोई टेबल फर्स्ट नॉर्मल फॉर्म में कब होती है, सेकंड नॉर्मल फॉर्म में कब होती है, थर्ड नॉर्मल फॉर्म में कब होगी, ये सब मैंने बताया हुआ है। सो यही पूछ रहा है कि फर्स्ट नॉर्मल फॉर्म है वो किसको डिसअलाउ करता है, या हम कह सकते हैं कि फर्स्ट नॉर्मल फॉर्म में टेबल कब होती है, वो आपको पता होगा वो प्रॉपर्टीज़, तो आप इसका क्वेश्चन का आंसर करेक्ट कर सकते हैं। तो ये पूछा है first normal form was defined to disallow, मतलब कि फर्स्ट नॉर्मल फॉर्म में कोई टेबल है तो वो किसको डिसअलाउ करेगी, किसको वो अलाउ नहीं करेगी। Multiple valued attributes, composite attributes, both A and B and none of the above. So जो फर्स्ट नॉर्मल फॉर्म है, कोई टेबल फर्स्ट नॉर्मल फॉर्म में होगी तो हमने डिस्कस किया था कब होगी, जब उसमें मल्टीपल वैल्यूज नहीं होनी चाहिए, उसमें मल्टीपल वैल्यूज नहीं होनी चाहिए किसी एट्रीब्यूट्स के, तो ये आंसर भी सही है इसका ऑप्शन। क्योंकि मैंने बताया था कि कोई एक कॉलम है उसमें लेट से टेन स्टोर है तो उसमें टेन और ट्वेंटी ऐसे मल्टीपल वैल्यूज नहीं होनी चाहिए, एक कॉलम में एक ही वैल्यू होनी चाहिए। तो ये मैंने आपको बताया था। अगर एक कॉलम में एक से ज़्यादा वैल्यू है, जैसे ये कोई कॉलम है तो सपोज इसमें राम भी स्टोर है और इसमें मोहन भी स्टोर है, मतलब एक कॉलम में एक से ज़्यादा वैल्यूज नहीं होनी चाहिए। अगर ऐसा है तो वो टेबल फर्स्ट नॉर्मल फॉर्म में नहीं होगी, वो इसको अलाउ नहीं करेगा। तो मल्टी वैल्यूज एट्रीब्यूट, एक एट्रीब्यूट की एक से ज़्यादा वैल्यू नहीं होनी चाहिए, इसको ये डिसअलाउ करेगा। और कंपोजिट एट्रीब्यूट्स भी नहीं होना चाहिए, इसको भी अलाउ नहीं करेगा। कंपोजिट एट्रीब्यूट्स वो होता है एक एट्रीब्यूट जिसको फर्दर डिवाइड कर सकते हैं, जैसे सपोज नेम है तो नेम को हम डिवाइड कर सकते हैं फर्स्ट नेम और लास्ट नेम, मतलब एक ऐसा एट्रीब्यूट जिसको फर्दर डिवाइड कर सकते हैं। तो बात वही होती है इसकी भी कि एक एट्रीब्यूट में एक से ज़्यादा वैल्यू नहीं हो सकती, वो फर्स्ट एन एफ में होगा अगर ऐसा है तो, और एक से ज़्यादा एक कॉलम में एक से ज़्यादा वैल्यूज है तो फर्स्ट एन एफ में नहीं होगा। तो इसके ए और बी दोनों ऑप्शन करेक्ट हैं, तो इसका आंसर हो जाएगा यहाँ पे option number C, both A and B. A और बी दोनों को फर्स्ट नॉर्मल फॉर्म है जो अलाउ नहीं करता है, क्योंकि जो कॉलम है, जो एट्रीब्यूट्स हैं, उनकी मल्टीपल वैल्यूज नहीं होनी चाहिए, कंपोजिट एट्रीब्यूट नहीं होना चाहिए। तो ऐसा है तो टेबल है जो फर्स्ट नॉर्मल फॉर्म में होगी। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, an attribute of a relation that references the primary key of another relation is known as. ये बोल रहा है कि एक रेफरेंस, एक रिलेशन में एक रेफरेंस जो reference the primary key of another relation, कोई दूसरी टेबल है उसकी प्राइमरी की है, कोई पी के बोल सकता हूँ उसको मैं प्राइमरी की, और वो किसी दूसरी टेबल में यूज की जा रही है। रेफरेंस का मतलब वही है कि एक टेबल की प्राइमरी की किसी दूसरी टेबल में यूज की जा रही है, तो उसको क्या बोलते हैं, उसको बोलेंगे फॉरेन की। हमने अच्छे से पढ़ा हुआ है फॉरेन की का काम क्या होता है। फॉरेन की का काम होता है दो टेबल्स के बीच में या एक से ज़्यादा, एक या एक से अधिक टेबल्स के बीच में रिलेशन, उनके बीच में जो क्या संबंध है उनके बीच में रिलेशन को बताता है फॉरेन की। तो ये यही बोल रहा है an attribute of a relation that reference the primary key of another relation, मतलब कि एक टेबल की प्राइमरी की है कि जो दूसरी टेबल में एज ए रेफरेंस यूज की जाती है, तो उसको क्या बोलते हैं, इसको फॉरेन की बोलेंगे। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पे ए। ओके, यूनिक की, पेरेंट की, चाइल्ड की ये अलग होता है, तो फॉरेन की इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का आंसर हो जाएगा यहाँ पे ए। मैं आशा करता हूँ कि आप सभी क्वेश्चंस का आंसर यहाँ पे कमेंट में करते हुए चल रहे होंगे। जैसे ट्वेल्व क्वेश्चन है तो इसका आंसर आप ट्वेल्व लिख सकते हैं, ट्वेल्व ए लिख सकते हैं। इस तरीके से आप आंसर अपने कमेंट में कर सकते हैं। मैं सारे कमेंट्स को बैठ के पढ़ूंगा और जिससे मुझे पता चलेगा कितने लोग सीरियस हैं। तो आप अगर जेन्युइनली, ऑनेस्टली, ईमानदारी से तैयारी कर रहे हैं तो सारे क्वेश्चंस का आंसर करते हुए चलिए कमेंट बॉक्स में, और लास्ट में अपना स्कोर भी ज़रूर आप बताएंगे, जो कि ट्वेंटी फाइव क्वेश्चंस का सेट होगा। अभी हमने ट्वेल्व क्वेश्चन डिस्कस कर लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टीन नंबर का, a group of related fields, a group of related fields in a relational database is called. ये बोल रहा है कि एक group of related field, field का मतलब क्या होता है, एट्रीब्यूट्स। तो एक ग्रुप ऑफ रिलेटेड एट्रीब्यूट है उसको क्या बोलते हैं रिलेशनल डेटाबेस में। जैसे एक कोई group of related field, let's say यहाँ पे स्टूडेंट, जैसे हम कह सकते हैं स्टूडेंट आईडी है, स्टूडेंट नेम है, स्टूडेंट रोल नंबर है, स्टूडेंट, अ, सब्जेक्ट है, ठीक है। ये क्या है, ये, अ, फील्ड्स हैं। फील्ड्स को हम एट्रीब्यूट भी बोलते हैं। ये फील्ड्स हैं, रिलेटेड फील्ड है, मतलब कि एक ये एक जैसे स्टूडेंट से रिलेटेड है, स्टूडेंट की आईडी हो जाएगा, नेम हो जाएगा, रोल नंबर हो जाएगा, सब्जेक्ट हो जाएगा। सो जो रिलेटेड फील्ड है इनके ग्रुप को क्या बोलते हैं, इसको बोलेंगे यहाँ पे रिकॉर्ड। ये आपको ध्यान रखना है। तो इसको कंप्लीट रो है हमारी टेबल में सपोज, तो उस रो में हम ऐसे ही तो वैल्यू स्टोर करते हैं, स्टूडेंट आईडी, एक कॉलम हो जाएगा नेम, रोल नंबर, सब्जेक्ट। तो जो कंप्लीट रो को क्या बोलते हैं, इसको जो डेटा इसमें स्टोर होता है उसको बोलते हैं हम रिकॉर्ड। एक रिकॉर्ड हो जाएगा, एक रो का मतलब एक रिकॉर्ड। तो उनकी जो वैल्यूज हैं उसको हम रिकॉर्ड बोलेंगे। जैसे आईडी हो गई लेट से वन, नेम हो गया लेट से राम, रोल नंबर हो गया सपोज वन जीरो जीरो वन, सब्जेक्ट सपोज हो गया मैथ। तो क्या है ये एट्रीब्यूट्स की वैल्यूज हैं, तो ये इनसे मिलके कंप्लीट एक रो बन जाएगी। तो इसको क्या बोलेंगे यहाँ पे, इसको एक रिकॉर्ड बोलेंगे। एक रिकॉर्ड हमारे पास हो चुका है, ठीक है, इसको रिकॉर्ड बोलेंगे। तो ये यही बोल रहा है, a group of related field in a relational database is called record कहलाता है वो। ओके, सो क्वेश्चन नंबर थर्टीन का करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पे option A. Question number fourteen है, a primary key that consist of more than one fields is called. एक प्राइमरी की जो एक से ज़्यादा फील्ड्स, एक से ज़्यादा कॉलम से मिलके बनी होती है, उसको क्या बोलते हैं? तो ये मैंने आपको बताया था कि प्राइमरी की है जिसमें एक से ज़्यादा कॉलम्स को यूज कर सकते हैं, जैसे फर्स्ट नेम हो जाएगा plus last name L name हो जाएगा। तो फर्स्ट नेम और लास्ट नेम ऐसे एक से ज़्यादा कॉलम को मिलके भी प्राइमरी की बनाया जा सकता है। तो उस प्राइमरी की को क्या बोलते हैं, ये मैंने आपको बताया था। उस इसका ऑप्शन है कंपोजिट की, सेकेंडरी की, ग्रुप की और ऑल ऑफ द अबव। तो ऐसी की प्राइमरी की जो एक से ज़्यादा कॉलम से मिलके बनाई गई होती है तो उसको बोलते हैं यहाँ पे कंपोजिट प्राइमरी की। मैंने आपको बताया हुआ है, अच्छे से आपको ध्यान रखना है, आपको पढ़ना है, आपको रिवाइज करना है। इसीलिए मैंने कल ही, मैंने मॉर्निंग में ही बता दिया था कि आपको शाम को DBMS का MCQ डिस्कशन होगा शाम को 9 बजे। तो आपको उसको रिवाइज़ करना चाहिए उस सब्जेक्ट को। अगर आपने किया है तो दैट्स गुड, काफ़ी अच्छा है। मैंने पढ़ाया हुआ है, उसी में से हैं ज़्यादा क्वेश्चंस। तो कंपोजिट की बोलते हैं उस प्राइमरी की को, कंपोजिट की बोलते हैं, जो ऐसी की जो एक या एक से अधिक कॉलम से, सॉरी एक से अधिक कॉलम से मिलके बनी होती है, कंपोजिट की हो जाएगा। नेक्स्ट है यहाँ पे question number 15, in a relational model relation are termed as. ये तो मैं बता चुका हूँ आराम से, पहले से भी हम डिस्कस कर चुके हैं। एक रिलेशनल डेटाबेस मॉडल में रिलेशंस को क्या बोलते हैं, टपल्स, एट्रीब्यूट्स, टेबल, रोज। तो रिलेशन को टेबल बोलते हैं। हम बार बार यहाँ पे डिस्कस कर रहे हैं कि एक टेबल को हम डेटाबेस में रिलेशन भी यहाँ पे बोल सकते हैं, ठीक है। रिलेशन यहाँ पे हम बोलते हैं, रिलेशंस हैं जिसको हम टेबल भी बोलते हैं। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पे टेबल। क्वेश्चन नंबर 16 है, the end of an SQL command is denoted by. तो ये जो एसक्यूएल कमांड होती है, हम कोई भी कमांड लिखते हैं, सपोज हम जैसे, ए, लिखते हैं ड्रॉप डेटाबेस या ड्रॉप टेबल, तो एक पूरी कमांड लिखते हैं। तो ये बोल रहा है कमांड का एंड है, उसमें हम क्या लगाते हैं, किससे डिनोट करते हैं जिससे पता चलता है कि कमांड है या स्टेटमेंट है वो एंड हो चुका है। तो किससे डिनोट करते हैं हम एसक्यूएल में, and end of line character and enter key by marker, entering F four या सेमी कॉलन। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा सेमी कॉलन। मैंने बताया था एसक्यूएल में जो स्टेटमेंट है, जो कमांड है, उनका एंड हम सेमी कॉलन से लिखते हैं। जैसे हमने कोई भी कमांड लिखी, कोई भी स्टेटमेंट लिखा, सपोज ड्रॉप डेटाबेस और डेटाबेस का नेम, तो उसके लास्ट में हम सेमी कॉलन लगाते हैं जिससे पता चलता है कि यहाँ पे ये स्टेटमेंट है जो एंड हो चुका है। तो एंड ऑफ एसक्यूएल कमांड जो किससे डिनोट की जाती है, सेमी कॉलन से डिनोट की जाती है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी, 16 का डी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 17 है, which of the following statement is true. नीचे दिए गए स्टेटमेंट्स में से कौन सा ट्रू है, कौन सा सत्य है, वो आपको बताना है। सो ऑप्शन नंबर ए है foreign key field do not allow duplicate values. Foreign key है जो डुप्लीकेट वैल्यूज़ को अलाउ नहीं करती है, तो ये तो कर सकती है, ये गलत हो जाएगा क्योंकि फॉरेन की है उसमें डुप्लीकेट वैल्यू अलाउ हो सकती है, प्राइमरी की में नहीं होगा। तो ये बोल रहा है foreign key do not allow duplicate value, ऐसा नहीं है, ये गलत है क्योंकि फॉरेन की में डुप्लीकेट वैल्यू हो सकती है, जबकि ऑप्शन बोल रहा है डू नॉट अलाउ, अलाउ करता है, फॉरेन की में डुप्लीकेट वैल्यू हो सकती है, तो ये ऑप्शन गलत है। इसमें आपको सु-, आपको जो सत्य ऑप्शन है, करेक्ट ऑप्शन है, जो ट्रू है वो बताना है, ये तो गलत हो जाएगा। सेकंड बोल रहा है in a primary key field you can enter duplicate value, ये भी गलत हो जाएगा। प्राइमरी की में कंफ्यूज नहीं होना है, प्राइमरी की में डुप्लीकेट वैल्यूज नहीं हो सकती है, फॉरेन की में डुप्लीकेट वैल्यू हो सकती है, तो दोनों ऑप्शन गलत हैं और आपको शायद करेक्ट आंसर बताना है, करेक्ट ऑप्शन बताना है आपको। और ऑप्शन नंबर थर्ड है in an indexed field you may or may not enter duplicate value depending upon settings, तो ये इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। जो इंडेक्स है, आप किसी भी कॉलम को इंडेक्स बना सक-, सकते हैं, अब मैंने शायद नहीं पढ़ा होगा इस, क्योंकि अगर सिलेबस में होगा तो वापस से देख लेंगे। इंडेक्स होता है, इंडेक्स मैंने पढ़ा है, मुझे याद है डेटाबेस में मैंने इंडेक्स पढ़ाया है। इंडेक्स बेसिकली सर्चिंग के लिए काम में आता है, किसी भी कॉलम को आप इंडेक्स सेट कर सकते हैं उस कॉलम पे। मैंने पढ़ा है इंडेक्स, मुझे खूब अच्छे से याद है, आप देख सकते हैं अपने नोट्स में। तो बेसिकली इंडेक्स है उसमें ये बोल रहा है मे और may not enter duplicate values, उसमें डुप्लीकेट वैल्यू हो सकती हैं या नहीं भी हो सकती हैं, वो डिपेंड करेगा किस पे, सेटिंग पे, आपने क्या सेटिंग की है। तो ये करेक्ट आंसर हो जाएगा, मतलब कि एक इंडेक्स है उसमें डुप्लीकेट वैल्यू हो भी सकती हैं और नहीं भी हो सकती हैं, वो डिपेंड करेगा सेटिंग्स पे, जो आपने क्या सेटिंग्स की है। तो ये करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पे, इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी है जो करेक्ट आंसर है। 17 का करेक्ट आंसर सी हो जाएगा यहाँ पे। क्वेश्चन नंबर 18 है an advantage of database management approach is, जो डेटाबेस मैनेजमेंट अप्रोच है उसका एडवांटेज क्या है वो आपको बताना है। database management system है उसका एडवांटेज क्या है, data is dependent on program, data जो प्रोग्राम पे डिपेंडेंट होता है, नहीं ऐसा नहीं होता है, डेटा है जो प्रोग्राम से तो इंडिपेंडेंट होता है, उससे क्या मतलब है, डिपेंडेंट नहीं होता। सेकंड है data redundancy increases, data redundancy increases ये भी गलत है। डेटाबेस में तो डेटा रिडंडेंसी कम होती है, इंक्रीज नहीं होती है, कम होती है, डेटा रिडंडेंसी कम हो जाती है, इंक्रीज नहीं होती है, तो ये भी यहाँ पे गलत है। और थर्ड ऑप्शन है data is integrated and can be access by multiple programs, ये ठीक है, यहाँ पे इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा सी, क्योंकि डेटा है जो इंटीग्रेटेड होता है और can be access by multiple programs. मैंने बताया था हमारे डेटाबेस में कोई डेटा है, सपोज ये हमारा डेटा है, तो इससे multiple program, program 1, program 2, multiple programs उस डेटा को एक्सेस कर सकते हैं। तो यही बोल रहा है कि डेटा इंटीग्रेटेड होता है and can be access by multiple programs, multiple program के द्वारा एक्सेस किया जा सकता है, ये ठीक है, यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा ये। तो option number C correct answer हो जाएगा, क्वेश्चन नंबर 18 का करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पे सी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 19, a DBMS, a database management system query language is designed to. ये बोला है कि DBMS में जो क्वेरी लैंग्वेज होती है, जिसको हमने एसक्यूएल हमने पढ़ा था, एसक्यूएल भी बेसिकली स्ट्रक्चर क्वेरी लैंग्वेज होती है। तो जो database management system में जो क्वेरी लैंग्वेज होती है वो डिजाइन की जाती है किस लिए, ये पूछा है डिजाइन टू, किस लिए डिजाइन की जाती है। ऑप्शन नंबर ए है support and user who use English line command, कि यूजर्स को हेल्प करती है, सपोर्ट करती है, जो कि English line, English like command लिख सकते हैं। ये ठीक है इसका आंसर, क्योंकि, हम्म, यहाँ पे जो एसक्यूएल होती है वो एसक्यूएल जो इंग्लिश लाइक कमांड, मतलब कि हम कमांड लिख सकते हैं बट एक ऐसी कमांड लिखते हैं जो इंग्लिश के जैसी होती है, उसको आसानी से इंसान समझ सकता है। जैसे हम लिखते हैं सिंपल कमांड लिखते हैं कोई भी, ए, डिलीट टेबल और टेबल नेम, तो डिलीट टेबल ये क्या है, ये आसानी से समझ सकते हैं, इनका मतलब ये इंग्लिश लाइक लैंग्वेज होती है। तो एसक्यूएल जो इंग्लिश लाइक लैंग्वेज लिखने के काम में आती है, ये ठीक है। क्वेश्चन ऑप्शन नंबर सेकंड है support in the development of complex application software, जो कॉम्प्लेक्स बड़े-बड़े सॉफ्टवेयर्स होते हैं उनको डेवलप करने में काम आती है एसक्यूएल, हाँ ये भी सही है। और थर्ड है specify the structure of database, ये भी करेक्ट है। जो डेटाबेस है उसको ये स्पेसिफाई करता है, उसको क्रिएट करने के लिए एसक्यूएल जो क्वेरी लैंग्वेज है उनका हम यूज करते हैं, क्वेरी लैंग्वेज का यूज करते हैं तो हम डेटाबेस का स्ट्रक्चर तैयार करते हैं, टेबल तैयार करते हैं। तो इसके तीनों ऑप्शंस हैं जो करेक्ट हैं, तो इसका आंसर हो जाएगा यहाँ पे all of the above, all of the above सारे इसके सही हैं ऑप्शन। तो क्वेश्चन नंबर 19 का करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा डी। क्वेश्चन नंबर 20 है if a relation is in two N F then, ये बोल रहा है कि अगर एक रिलेशन मतलब कि टेबल है जो सेकंड नॉर्मल फॉर्म में है तो कौन सा ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट होगा। ऑप्शन नंबर ए है every candidate key is primary key, every candidate key is primary key, every non prime attribute is functionally sorry fully functionally dependent on each relation key, every non prime attribute is fully functional dependent on each relation key, every attribute is functional independent, every relation key is primary key. तो इनमें से कौन सा करेक्ट आंसर है जो सेकंड नॉर्मल फॉर्म के रिस्पेक्ट में सही है? तो ये मैंने अच्छे से बताया था आपको कि कोई भी टेबल, कोई भी रिलेशन है जो सेकंड नॉर्मल फॉर्म में होगी, अगर उसमें नॉन प्राइम एट्रीब्यूट हैं जो फुल्ली फंक्शनली डिपेंडेंट होते हैं किस पे, रिलेशन की पे, या कह सकते हैं जो रिलेशन की की होती है प्राइमरी की, उस पे फुल्ली फंक्शनली डिपेंडेंट होने चाहिए, तो ये सेकंड नॉर्मल फॉर्म में होगी वो टेबल अगर every non prime attribute is fully functionally dependent on relation key. तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बी। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 20 का करेक्ट आंसर हो जाएगा option number B. Okay, सो ट्वेंटी क्वेश्चंस हो गए, यहाँ पे फाइव क्वेश्चंस और रिमेनिंग हैं। मैं आशा करता हूँ कि वीडियो आप अभी भी यहाँ पे देख रहे होंगे, आप वीडियो को पूरा देखेंगे, सारे क्वेश्चंस का कमेंट करते हुए यहाँ पे चलेंगे, हर क्वेश्चन का आंसर, और लास्ट में यहाँ पे आप अपना स्कोर है जो कमेंट करके बताएंगे। ओके, सो पांच क्वेश्चन और बचे हुए हैं, उनको भी डिस्कस कर लेते हैं। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन है यहाँ पे, a function that has no partial functional dependencies are. ये बोल रहा है कि एक function that has no partial dependency are, ये बोल रहा है जिसमें पार्शियल डिपेंडेंसी नहीं होती है तो वो कौन सा वो होता है, फॉर्म होता है नॉर्मलाइजेशन का। A function that has partial, that has no partial functional dependency, तो ये हो जाएगा सेकंड नॉर्मल फॉर्म हो जाएगा, मतलब कि उसमें पा-, नो पार्शियल फंक्शनल डिपेंडेंसी, कोई पार्शियल फंक्शनल डिपेंडेंसी नहीं है। इसका मतलब क्या है कि पार्शियल डिपेंडेंसी नहीं है, फुल्ली फंक्शनल डिपेंडेंसी है, फुल्ली फंक्शनल डिपेंडेंसी है। नो पार्शियल, नो पार्शियल का मतलब क्या हो, फुल्ली है, मतलब पार्शियल नहीं है तो फुल्ली है। तो नो पार्शियल फंक्शनल डिपेंडेंसी है, इसका मतलब क्या है, फुल्ली फंक्शनल डिपेंडेंसी है, और फुल्ली फंक्शनल डिपेंडेंसी है इसका मतलब ये सेकंड नॉर्मल फॉर्म में होगा। हमने लास्ट में ही पढ़ा है, यहाँ पे देख सकते हैं कि सेकंड नॉर्मल फॉर्म में कब हो-, कब होगी कोई टेबल, जब एवरी नॉन प्राइम एट्रीब्यूट है जो फुल्ली फंक्शनल डिपेंडेंट होंगे तो वो सेकंड नॉर्मल फॉर्म में होंगे। तो ये भी यही बोल रहा है, बस बोलने का तरीका, इसने क्वेश्चन पूछने का तरीका यहाँ पे बदल दिया है। वो बोल रहा था फुल्ली फंक्शनल डिपेंडेंट, ये बोल रहा है नो पार्शियल फंक्शनल डिपेंडेंसी। तो नो पार्शियल का मतलब क्या हुआ, फुल्ली है, फुल्ली फंक्शनल डिपेंडेंसी है, तो ये भी यहाँ पे सेकंड नॉर्मल फॉर्म में होगा। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन का ऑप्शन यहाँ पे बी करेक्ट हो जाएगा। Option number B is the right of answer of question number twenty one. Question number twenty two है, which of the following, which of the following statement is false with respect to relational database management system. ये बोल रहा है कि रिलेशनल database management system के रेस्पेक्ट में कौन सा ऑप्शन है जो correct, which of the following statement is false, जो करेक्ट नहीं है वो आपको बताना है, ध्यान रखना है। ये पूछा है जो फॉल्स है, जो करेक्ट नहीं है वो बताना है। ऐसा नहीं है कि आपने question number A, option A पढ़ा या ये तो करेक्ट है इसी को आंसर कर दिए। ये पूछ रहा है यहाँ पे फॉल्स, तो आपको करेक्ट नहीं बताना है, जो गलत है वो बताना है। A disadvantage of highly normalised table is that query may require to many time consuming joins. Correct answer है, मतलब ये ठीक है भाई, जो रिलेशनल डेटाबेस है उसमें ये बोल रहा है कि अगर हम टेबल को बहुत ज़्यादा नॉर्मलाइज कर देंगे, हाईली नॉर्मलाइज कर देंगे, तो वो उसमें क्या क्वेरी टेबल को ज्वाइन करने में, फिर क्वेरी करने में थोड़ा टाइम लग सकता है। तो ये ठीक है, ये सही है, आपको करेक्ट आंसर नहीं, आपको जो गलत ऑप्शन है वो बताना है, तो ये तो ठीक है। फॉरेन की constraint are referential integrity constraint, ये भी यहाँ पे ठीक है।
जो फॉरेन की कंस्ट्रेंट है वो रेफरेंशियल इंटीग्रिटी कंस्ट्रेंट होता है, ये भी ठीक है। फॉरेन की को हम एज ए रेफरेंस यूज करते हैं। A primary key uniquely identify a row in a table, ये भी ठीक है। प्राइमरी की है जो हमारे टेबल में यूनिकली आइडेंटिफाई करने काम आती है किसी भी रो को। और डी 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 ऑप्शन है null reduce space requirement in a table, ये गलत है यहाँ पे, ये सही नहीं है, तो यही आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा क्योंकि आपको जो फॉल्स है वो यहाँ पे बताना था। तो क्वेश्चन नंबर 22 का यहाँ पे डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। जो नल, नल मतलब कि जो नल वैल्यू होती है, किसी भी कॉलम में कोई वैल्यू नहीं होती है या फिर नल होती है, तो ये बोल रहा है कि इसमें नल है वो रिड्यूस करता है टेबल में स्पेस रिक्वायरमेंट को, नहीं ऐसा कुछ नहीं है, कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। तो इसका डी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 22 का डी ऑप्शन यहाँ पे राइट ऑप्शन हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 23 है to discard all pending data changes, ये हमने पढ़ा हुआ है यहाँ पे जब हमने डेटा स्टेट जो डेटा स्टेटमेंट्स होते हैं एसक्यूएल लैंग्वेज में वो हमने पढ़ा था, data definition language DDL, data manipulation language DML, transaction control language TCL। तो ये डीडीएल, डीसीएल, टीसीएल क्या होता है ये हम यहाँ पे पढ़ा हुआ था। तो उसमें मैंने आपको बताया था यहाँ पे कि ये जो किसी भी जो भी पेंडिंग डेटा चेंजेज हैं, कोई भी डेटा में हमने चेंज किया और उसको हम दोबारा डिस्कार्ड करना चाहते हैं, उसको डिस्कार्ड करना चाहते हैं, तो उसको कौन सी कमांड का यूज किया जाता है, commit, roll back, save point, lock. तो इसका आंसर हो जाएगा यहाँ पे रोल बैक। रोल बैक का मतलब ये होता है कि जो भी हमने चेंजेज किए हैं उसको वापस से विड्रॉ करना, वापस से उनको अंडू करना एक तरीके से, तो वो हो जाएगा रोल बैक करना। जो भी चेंजेज किए हैं उनको डिस्कार्ड करना या उनको वापस से अंडू करना, वो रोल बैक हो जाएगा। और कमिट का यूज़ किया जाता है सेव करना, जो भी हमने चेंजेज किए हैं उनको परमानेंट सेव करना है तो कमिट का यहाँ पे यूज करते हैं। तो एक बार कमिट कर देंगे उसके बाद उनको हम चेंज नहीं कर सकते, उनके बाद अंडू नहीं कर सकते हैं। और रोल बैक का मतलब है उनको अंडू करना, उनको अनचेंज करना, उसको डिस्कार्ड करना। Okay, so question number twenty third का यहाँ पे B option is the right option. Question number twenty four, second last question है यहाँ पे, truncate statement in SQL is a. ये बोल रहा है ट्रंकेट स्टेटमेंट है वो कौन से स्टेटमेंट का टाइप है। हमने एसक्यूएल में देखा था कि चार जो स्टेटमेंट्स के टाइप होते हैं वो हमने पढ़ा था, data definition language DDL, data manipulation language DML और एक था टीसीएल ट्रांजैक्शन कंट्रोल लैंग्वेज, ठीक है। तो ये हमने पढ़े थे, स्टेटमेंट्स के टाइप पढ़े थे एसक्यूएल लैंग्वेज में। तो ये बोल रहा है कि जो ट्रंकेट है जो किसका टाइप है, कौन से स्टेटमेंट का टाइप है। अच्छा क्वेश्चन है, ट्रंकेट स्टेटमेंट है जो एसक्यूएल में कौन से स्टेटमेंट का टाइप है, तो ये हो जाएगा डी ट्रंकेट हो जाएगा यहाँ पे डेटा डेफिनेशन लैंग्वेज डीडीएल का टाइप हो जाएगा। एक होता है डेटा मैनिपुलेशन, डीएमएल का मतलब होता है data manipulation language, data definition language DDL, DCL.
data control language और TCL transaction control language. तो इनका आपकी फुल फॉर्म भी पता होना चाहिए, ये स्टेटमेंट्स के टाइप होते हैं एसक्यूएल में। तो जो ट्रंकेट है, जो डीडीएल स्टेटमेंट का टाइप है, data definition language, okay, data definition language का टाइप हो जाएगा, डीडीएल का टाइप हो जाएगा। सो क्वेश्चन नंबर 24 का करेक्ट आंसर है, आंसर ऑप्शन नंबर बी होगा। और लास्ट क्वेश्चन यहाँ पे 24, 25, इन ए एसक्यूएल, सिंपल है question, in SQL create table is use. Create table है जो किस काम में आती है, सिंपल है, क्रिएट टेबल नाम से ही पता चल रहा है कि टेबल को क्रिएट करने के काम में आती है। सो a create table is use to create a table defining its column, integrity constraint and storage allocation. जो क्रिएट टेबल है वो ये सारी चीज़ें करता है, टेबल को क्रिएट करता है, उसमें कॉलम्स क्या है उनको डिफाइन करता है और उनमें जो इंटीग्रिटी कंस्ट्रेंट और स्टोरेज एलोकेशन है उन सबको वो डिफाइन करता है, क्योंकि हम उसमें डिफाइन भी करते हैं इंटीजर, not null, कि जो डेटा स्टोर करने वाले हैं उसकी टाइप क्या है, ये सब हम बताते हैं यहाँ पे। तो ये सारा क्रिएट टेबल का ही काम होता है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। सो 25 का करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए। सो ये था यहाँ पे 25 क्वेश्चंस का सेट, जिसमें मैंने काफ़ी अच्छे क्वेश्चंस हैं वो आपके लिए लेके आया था और मैंने हर क्वेश्चंस को समझते हुए अच्छे से यहाँ पे समझाते हुए आपको मैंने डिस्कस करवाया है। और मैं जैसे कि मैंने पहले बोला था वीडियो स्टार्ट करने से पहले, मैं आशा करता हूँ कि आपने सारे क्वेश्चंस देखे होंगे, आपने पूरे 25 क्वेश्चंस हैं जो देखे होंगे और आपने सारे क्वेश्चंस का यहाँ पे कमेंट करके यहाँ पे आंसर दिया होगा, ठीक है। और अब लास्ट में आपको अब आपका स्कोर कितना है वो आपने नोट डाउन किया होगा, वो आपको कमेंट करके मुझे बताना है कि आपके सपोज 20 क्वेश्चंस ठीक हैं तो आपको 20 आउट ऑफ 25 ऐसे लिख सकते हैं, 20 क्वेश्चन सही हैं तो ऐसे आप लिख सकते हैं, आपके 15 क्वेश्चन ठीक हैं तो आप ऐसे लिख सकते हैं। मैं मानता हूँ इसका गुड स्कोर, अगर आपकी तैयारी मैं बताऊँ कैसी चल रही है तो मैं गुड स्कोर अगर आपको बताना चाहूँ तो इसमें मैं यहाँ पे 20 प्लस अगर आपके क्वेश्चन ठीक हैं तो मैं मान के चलता हूँ कि आपकी तैयारी अच्छी है, ठीक चल रही है, ये एक अच्छा स्कोर माना जाएगा। 20 प्लस आपका स्कोर 20 से अबव है तो वो एक अच्छा स्कोर माना जाएगा, ठीक है। और बस इतना ही है। और ऐसे एम सी क्यूज़ यहाँ पे हम लेते लेके आता हूँ, मैं पहले भी डिस्कस करते आया हुआ हूँ। मैं ऑलमोस्ट संडे को मैं फिक्स करूँगा, सैटरडे संडे दोनों दिन, या फिर संडे को तो हम डिस्कस करते ही हैं एम सी क्यू, तो संडे को तो हम डिस्कस करेंगे। मैं सोचता हूँ, सोच रहा हूँ कि सैटरडे और संडे दोनों दिन हमें एम सी क्यू डिस्कस करें, क्योंकि एम सी क्यू थोड़े ज़्यादा डिस्कस करने पड़ेंगे हमें और डिमांड भी ज़्यादा है एम सी क्यू की। तो इसमें हम एम सी क्यूज़ को कंटिन्यू डिस्कस करेंगे, संडे को तो कर ही रहे हैं, वो लाइव डिस्कस करेंगे। कभी-कभी क्या हो जाएगा कि मैं घर से बाहर रहता हूँ तो मुझे ऐसे रिकॉर्ड करके वीडियो बनानी पड़े, बनानी पड़ती है, अदरवाइज़ हम लाइव डिस्कस करेंगे, नो प्रॉब्लम। हम मैक्सिमम टाइम जो भी क्लासेस भी लाइव होंगी, जो भी एम सी क्यू डिस्कशन करेंगे वो भी लाइव होगा। ये मैंने वीडियो पर रिकॉर्ड करके डाली हुई है क्योंकि मैं घर से बाहर था इसलिए मैं लाइव नहीं कर पाया, अदरवाइज़ हम लाइव ही करेंगे।
और एज यूजुअल जैसे मैं बता रहा हूँ आपको कि वीडियो आपको अच्छी लगती है तो आप वीडियो को लाइक करके बताएं। मुझे लाइक करेंगे तभी पता चलेगा कि वीडियो आपको पसंद आ रही है नहीं आ रही है। तो अभी वीडियो को लाइक करें, वीडियो में कमेंट करके बताएं वीडियो आपको अच्छी लगी, बेकार लगी, क्या आपको चेंज करना है, क्या आपकी प्रॉब्लम है, वो सारे कमेंट करके पूछ सकते हैं। और वीडियो को शेयर कीजिए, वीडियो को व्हाट्सएप पे, अपने फेसबुक पे या अपने जो फ्रेंड्स हैं जिनके लिए यूजफुल हो सकता है उन सबको शेयर कीजिए, क्योंकि हमें अभी हमारा चैनल छोटा है, मैंने आपके लिए चैनल ओपन किया है, इसको थोड़ा बड़ा बनाना है, इस पर ज़्यादा लोग कनेक्ट करने। अभी हमने आज के दिन ही, हमारे लिए खुशी की बात है, आज के दिन ही हमने यहाँ पे 1000 सब्सक्राइबर, 1K सब्सक्राइबर इस चैनल पे कंप्लीट कर लिए हैं। और जो हमारा Telegram channel है उस पर 500 प्लस यहाँ पे सब्सक्राइबर्स कंप्लीट हो चुके हैं। तो काफ़ी है मेरे लिए, तो ये भी काफ़ी है। मेरे लिए तो 100 स्टूडेंट्स थे वो भी काफ़ी है। आज हमने 1000 स्टूडेंट्स जुड़ चुके हैं तो वो भी मेरे लिए बड़ी बात है। बट इसको हम और ज़्यादा बढ़ाएंगे, इस चैनल को हम और अच्छा चैनल बनाएंगे ताकि मैं आपके लिए और अच्छा कंटेंट ला सकूँ, मैं ज़्यादा से ज़्यादा लोगों की यहाँ पे हेल्प कर सकूँ। ठीक है, तो ये आपके सपोर्ट से ही संभव है। आपको लाइक करना है और वीडियो के डिस्क्रिप्शन के नीचे, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको Telegram channel की लिंक मिल जाएगी, उसको ज्वाइन कर लीजिए। वहाँ पे 500 स्टूडेंट्स जुड़ चुके हैं ऑलरेडी। वहाँ पे जो मेरे पुराने स्टूडेंट हैं उन सबको पता होगा, मैं वहाँ पे कंटेंट जो भी प्रोवाइड करता हूँ, मटेरियल पीडीएफ है, सारा वहीं पे प्रोवाइड करता हूँ। जो भी कोई इन्फॉर्मेशन मुझे देनी होगी वो भी मैं वहीं पर देता हूँ। तो आप Telegram channel को ज़रूर ज्वाइन कर लें, उसकी लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। इसकी पीडीएफ जो ये हमने डिस्कस किया है यहाँ पे 25 क्वेश्चंस का सेट, इसकी पीडीएफ आपको यहाँ पर मिल जाएगी Telegram channel पे। मैं आज शाम को या कल शाम तक ज़रूर अपलोड कर दूंगा, तो Telegram channel को आप ज्वाइन कर लें। So that's it for today, thanks for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.